ओम स्यंति, हमारा ये जीवन बहुत बहुत मुल्यवान है, अपने जीवन को स्वयम महत्व दें, अपने अनमोल समय की कीमत को पहचाने, और जान लें कि हमारा एक-एक संकल्प बहुत ही किन्ती है, बड़ा महान है, उसकी एनर्जी सारे संसार को पहुंचती है, अगर हम व्याद सोचते हैं, तो वो निगेटिव एनर्जी भी वायू मंदल में फैल कर, वातावन को दूसित करती है, और इस्थापना के कारिये में सुक्स्म रूप से बाधा पड़ती है, इसलिए हमें ध्यान रखना है, इस समय हम सभी अपने विकर्म विनास करने के लिए आवास से योग लगा रहे हैं, जितना पावरफुल हमारा योग लगेगा अर्थाट, मन निर्शन कल्प रहकर एक की याद में मगन हो जाएगा, उतने ही हमारे विकर्म विनास होंगे, और जितने जितने हमारे विकर्म विनास होंगे, हमारे संसकार बदलते जाएंगे, हम बहुत हलके होते जाएंगे, हमारी खुशी बढ़ती जाएगी, हमारे विग्न समाथ होते जाएंगे, हमारी तोटल स्थिती में व्रध्धी होगी, तो हम ध्यान दें, हमें विकर्म विनास अवस्य करने हैं, क्योंकि अगर विकर्म हमने विनास न किये, तो उनका फल हमें भोग ना पड़ेगा, और वो बहुत भैयानक होगा, चो कि विकर्म थोड़े नहीं, धाई हजार साल में न जाने कितने विकर्म किसने कर लिये हैं, इसलिए अब बहुत अच्छी तपश्या करके स्वयम को विकर्मा जेत बना देना है, और जैसे जैसे हम विकर्मों से मुक्त होते जाएंगे, एक सुक्स्म स्वरूप, एक सुक्स्म पहचान हम अपनी कर सकेंगे, कि हम से अब और कोई विकर्म नहीं होगा, न जूट, न चोरी, न ठगी, न विकारों का, न किसी को धोका देने का, न क्रोध करने का, ये सब चीजे स्यान थोती जाएंगी, तो हम विकर्म विनास कर रहे हैं, हमें ये ध्यान रखना है, कि अब हमारे सुक्स्म विकर्म न होते रहें, क्योंकि अगर हम सुक्स्म विकर्म करते रहेंगे, तो उसकी सजा सो गुनी हो जाएगी, और हम हलके नहीं हो पाएंगे, हम इन विकर्मों के बोज से मुक्त नहीं हो पाएंगे, तो आईए चेक करें, हम किसी की खुशी तो नहीं छिनते, हम किसी की स्थिती को डिस्टर्ब तो नहीं करते, हमारे कारण कोई मनुष परिशान तो नहीं रहता है, हमारी द्रस्ती देहे पर तो सदार नहीं रहती है, देहे का कर्शन तो हमें नहीं है, या देधारियों के बारे में बहुत सारे विकल्प तो हमारे मन में नहीं चलते हैं, चोकि ये सभी सुक्सम विकर्म हैं, और यदि य बढ़ते रहे तो आत्मा बोजिल होती जाएगी और बोजिल आत्मा बोजिल मन कभी उपर उड़ नहीं सकेगी हमारा योग भी भारी कठिन हो जाएगा और जीवन में खुसी भी बिलकुल नस्थ होती जाएगी जिनको व्यर्थ बहुत चलते हैं जिनका योग नहीं लगता जो बहुत परिशान रहते हैं समझ लें कोई न कोई सुख्म विकर्म अवस्य हो रहा है तो आईए हम सभी विकर्मों से मुक्त बनकर निर्विकारी बने विकर्मा जीत बने ताकि हमारे द्वारा इस स्थापना के कारिये में सदा महान योगदान होता रहे केवल धन दे देना केवल तन लगा देना ही केवल यग सेवा कर लेना ही परियाप्त नहीं है लेकिन हमें बहुत बहुत योग्युक्त रहके विकर्मा जीत बनकर इस स्थापना के कारिये को संपन करना है तो आज हम स्वमान में रहेंगे, मैं राज रिशी हूँ, बहुत रोयल हूँ, लाइट हाउस माइट हाउस फरिष्टा हूँ, चलता फिरता फरिष्टा, मुझसे चार ओर निरंतर वाइब्रेशन सेलते हैं, मेरी लाइट के प्रभाव से संसार का अंदकार दूर होता है, और थोड़ी थोड़ी देर के लिए चलेंगे परमधाम, ज्यान सूरिय की किर्णों के नीचे, और बहुत सुन्दर अनूटी करेंगे, ओम शांती